वेल्कम बैक, इन्वेंटिव क्वीज कॉंटेस्ट 2024-1 का रिजल्ट आ गया है, जो कि 26 जिन्वरी के मौके पर किया गया था, एक टेस्ट था जिसमें तीन तरह के प्राइज हैं, फॉर्स्ट विनर को 10,000, सेकेंड विनर को 5,000, फॉर्ड विनर को 3,000, एन 10 कॉंसलूशन प्राइज भी है इसमें, तो IQC 2024 का जो पहला टेस्ट था, उसका रिजल्ट का अनॉंसमेंट आज हम लोग कर रहे हैं, तो सबसे पहले हम लोग यह जानने कि कौन-कौन इसमें eligible हैं, और कौन-कौन इसमें participate कर सकते हैं, यह पहले ही बता दिया गया था, कि eligible class जो है class 10 to graduation graduation के बाद भी नहीं और 10 के पहले भी नहीं तो जो class 10 और graduation में हैं या graduation के बीच में हैं इन दोनों में वही इसमें participate कर सकते हैं सही question में नाने पर 4 marks दिये जाते हैं और गलत question होने पर 1 marks काट ली जाते हैं निगेटिव marking हैं इसमें तो पिछला जो test ठुपा था उसमें 20 question बायलोजी से था और 10 question जनल से था total marks जो था वो आपका 80 marks का बायलोजी था और 40 marks का आपका जनल था लेकिन एक question पर dispute हो जाने के कारान हमने एक उस question को जो है disqualify कर दिया है तो अब total जो marks रह गया है वो है बायलोजी में 80 marks है और जनल में 36 marks बचे तो अभी जो result रहा है एविलवेशन का उसमें 116 marks का point की basis पर हुआ है जिसमें कि बायलोजी के 20 question के 80 marks लिए गये है और जनल के 9 question के 36 marks लिए गये है इसका last test registration का 25th January को था और test इसका 26 January को हुआ उसका result अभी हम लोग announce करती है इस result में हमने पाया कि first position पाने वाले 10 student है जिसका 116 marks है, full marks है second position पाने वाले 21 student है जिन्होंने 111 points हासिल किये है और third position पाने वाले 21 student है जिन्होंने 106 points हासिल किये है अब सवाल है कि price distribution कैसे होगा तो आप नियम को ठीक से पढ़े term condition पहले बताया गया है और अभी भी आप website पर link देदोगा इसका description में अभी भी website पर जाके उसको check कर सकते हैं सारे termos conditions को तो अब जो है next क्या होगा तो इसका second round होगा अब जो भी qualified किये हैं वीडियो के last में सभी का नाम यहाँ पे so हो जाएगा जो first position में है जो second position में है और जो third position में है अब जो first, second, third position में है उनके लिए होगा round two round two में सभी नियम वैसे ही होंगे अगर आप सही बनाते हैं चार marks दिये जाएंगे और अगर गलत बनाते हैं एक marks काट लिए जाएंगे इसमें total 15 questions होंगे जिसका point बनता है 4 marks के हिसाब से 60 points होंगे और इसके लिए time दे जगा आपको 10 minute के लिए यानि कि 10 minute 15 questions 60 points अब इसमें से जो पहतर करेंगे इसके बाद ही हम लोग final announcement करेंगे कि first किसका rank है, second किसका rank है, third किसका rank है consolation किसको मिल रहा है ये ज़रूरी नहीं है कि first rank script एक ही rank हो है अगर इसके बाब जूद भी अगर first rank दो, एक या एक से अधिक बच्चों में आता है participants में आता है तो वो जो 10,000 का price है वो सभी में equally distribute हो जाएगा यानि कि अगर दो participant का first rank आ गया तो 10,000 पटकर 5,000 5,000 हो सकता है और अगर दो से जाधा आया तो वो distribute हो सकता है उसी तरह यही same नियम जो है third और second position के लिए भी लागू होगा और consolation के लिए भी तो आप तयार हो जाएए second round में participate करने के लिए second round में कैसे participate करें सबसे पहले आप अपना detail जो detail अपना registration के समय दिया था उसी नंबर से अपना registered mobile नंबर से हमें detail send करिए जो कि हमारा official WhatsApp है इसके बाद आपको एक registration link मिलेगा आप जब अपना detail WhatsApp कर देंगे इसमें तो आपको एक registration link मिलेगा second round के लिए उस पर register करना है register करने के बाद आपको एक ID और passport दिया जाएगा पोटल के लिए उस ID पासपर्ट से आप login करेंगे और अपना test दे पाएंगे और अब इसके लिए कौन सा date में क्या क्या करना पड़ेगा तो लास्ट डेट इसका registration का है दो फरवरी 2024 यानि कि दो से पहले रात 12 बुजे से पहले दो तारीक को आप अपना registration complete कर लिजी आप उससे पहले हमें अपना डिटेल दे दी ताकि हम आपको लिंक भी सेके और आप उसमें registration complete कर पाएंगे अगर आप registration में फेल होते हैं ता आपका participation रद हो जाएगा तो आपको हमने पहले बताया था आप यहां अपडेट रहें आपको email भी गया है और आप चल से जल्द हमें डिटेल भेजें और registration complete करें अब डिटेल में क्या डिटेल भेजना है आपको अपना नाम भेजना है और अपना student ID काड चो यह दरसा सकेक अप 10 से registration के बीच में हैं दो चीज़ें आपको WhatsApp कर देनी है और किस नमर से अपना रजिस्टर्ड नमर से करना है ताकि हम लोग नमर आपका मैच कर सके आप अपने रजिस्टर्ड नमबर से हमारे रजिस्टर्ड जो ओफिस्यल नमबर है 9471 455844 आप इस पर हमें WhatsApp कर देजिए और सारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा कर देख आपका